हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel A An success point में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जीके के मोस्ट इम्पोर्टेंट 20 क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे हमारी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है, विद्यार्थी दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, विद्यार्थी दिवस दुनिया भर में हर वर्ष 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, 15 अक्टूबर। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें क्योंकि मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है हमारा, भारत में सर्वप्रथम मैग्सेसे पुरस्कार किसे दिया गया था? तो दोस्तों, भारत में सर्वप्रथम मैग्सेसे पुरस्कार विनोबा भावे को दिया गया था। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। और फ्रेंड्स, इस पुरस्कार की स्थापना की बात करें तो इस पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था, उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। और सर्व सर्वप्रथम भारत में किसे दिया गया था? तो विनोबा भावे को। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, नाइचो किस देश की गुप्तचर संस्था है? तो फ्रेंड्स, नाइचो जापान देश की गुप्तचर संस्था है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, जापान। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय अणु ऊर्जा का जनक कौन है? तो दोस्तों, भारतीय अणु ऊर्जा का जनक डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा हैं। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, right answer B, doctor Homi Jehangir Bhabha. चलिए अगला प्रश्न देखेंगे हम। तो अगला प्रश्न है हमारा, थल सेना के कर्नल के समकक्ष वायुसेना में कौन सा पद होता है? तो दोस्तों, थल सेना के कर्नल के समकक्ष वायुसेना में ग्रुप कैप्टन का पद होता है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, ग्रुप कैप्टन। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स, गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, गोदावरी। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे हम। अगला प्रश्न है हमारा, लश्कर ए तैयबा क्या है? तो फ्रेंड्स, लश्कर ए तैयबा एक आतंकवादी संगठन है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, आतंकवादी संगठन। और इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में हुआ था और इसकी स्थापना हाफिज मोहम्मद सईद ने इसकी स्थापना की थी, हाफिज मोहम्मद सईद ने। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी उत्पादन कहाँ होता है? तो फ्रेंड्स, भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी उत्पादन कर्नाटक राज्य में होता है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, कर्नाटक राज्य। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, फ्लोरिकल्चर का संबंध किसके उत्पादन से है? तो फ्रेंड्स, फ्लोरिकल्चर का संबंध फूल उत्पादन से है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, फूल। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, सत्यमेव जयते किस पुस्तक से लिया गया है? तो दोस्तों, सत्यमेव जयते मुंडक उपनिषद पुस्तक से लिया गया है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, मुंडक उपनिषद, हमारा ऑप्शन ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, आईपीसी का full form क्या है? तो आईपीसी का full form Indian penal code होता है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, इंडियन पेनल कोड। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, राष्ट्रपति भवन में कुल कितने कमरे हैं? तो फ्रेंड्स, राष्ट्रपति भवन में कुल 340 कमरे हैं और यह इमारत 330 एकड़ में फैली हुई है। कितने में? 330 एकड़ में, और इसमें कुल 340 कमरे हैं। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो फ्रेंड्स, संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल बेसबॉल है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, बेसबॉल। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? तो फ्रेंड्स, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस है। और आपको बता दें फ्रेंड्स, पेरिस फ्रांस की राजधानी है। फ्रांस की राजधानी पेरिस है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। और यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस है, ऑप्शन ए सही होगा हमारा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, किस विदेशी को भारत रत्न पुरस्कार सबसे पहले दिया गया? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा अब्दुल गफ्फार खान को भारत रत्न पुरस्कार सबसे पहले दिया गया था। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। और बात करें फ्रेंड्स कि ये कब दिया गया था, तो ये उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में इन्हें भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था। और किन्हें दिया गया था? तो अब्दुल गफ्फार खान को दिया गया था। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में दिया गया था, ऑप्शन सी। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की? तो फ्रेंड्स, सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी और इन्होंने 24 सितंबर 1873 ईस्वी को सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी, 24 सितंबर 1873 ईस्वी को। और किसने की थी? तो ज्योतिबा फूले ने की थी सत्यशोधक समाज की स्थापना। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, एड्स दिवस 1 दिसंबर को मनाया जाता है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, 1 दिसंबर, 1 दिसंबर।
चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, कुंभ मेला कितने वर्षों पर लगता है? तो फ्रेंड्स कुंभ मेला बारह वर्षों पर लगता है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, बारह वर्षों पर। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, मिस वर्ल्ड का खिताब जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा रीता फारिया। मिस वर्ल्ड का खिताब जीतने वाली प्रथम महिला थी रीता फारिया। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारा, साउथ अफ्रीका की मुद्रा क्या है? तो फ्रेंड्स आपको इसका आंसर हमें कमेंट सेक्शन में बताना है और मैं इसका आंसर अगले वीडियो में बताऊंगा इसका सही आंसर क्या होगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।